हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का। कई बार आपने देखा होगा, कुछ लोग बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी लालच के आपके लिए कुछ अच्छा कर रहे होते हैं, चाहे आपके सामने हो या आपके पीठ पीछे हो। कई बार आपके दुख, आपकी तकलीफ में आपसे ज़्यादा दुखी भी हो रहे होते हैं। कुछ आपका बुरा ना हो, कोई तकलीफ ना हो, हर समय आपके लिए एक अच्छे दोस्त, अच्छे रिश्तेदार या कुछ भी बनकर आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए, आपके अच्छे भविष्य के लिए भगवान से दुआ कर रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों को इग्नोर करना बहुत आसान होता है, जो बिना स्वार्थ के, बिना किसी लालच के आपकी परवाह कर रहे होते हैं। वो चाहते हैं कि आप स्वस्थ रहें और आपसे जुड़े रहें। कई बार आपने देखा भी होगा कि कुछ ऐसे लोग जो खास ना होकर भी अपनी बातों से या अपने नेचर से आपको अट्रैक्ट कर लेते हैं। कई बार कुछ लोग ऐसे लोगों को अपने काम के प्रेशर से इग्नोर कर रहे होते हैं या ऐसे लोगों का आपके होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो किसी के लिए बहुत कुछ सोचते होंगे, लेकिन वो आपको इग्नोर कर रहे होते हैं और सोचते होंगे कि इन्हें आपके होने का एहसास कब होगा। हम में से बहुत से लोगों के दिमाग में ये सवाल आता रहता है और मेरे पास इस तरीके से बहुत सारे सवाल डेली ही लगभग आते ही रहते हैं, क्योंकि हम सभी के जीवन में कभी ना कभी किसी ना किसी रूप से ऐसी घटना ज़रूर घटती होगी जब हम किसी के लिए बहुत कुछ अच्छा कर रहे होते हैं या किसी को उसके होने ना होने का एहसास दिला रहे होते हैं, तब हमें पता चलता है कि उस खास इंसान का हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल होता था, जहां वो आपको मदद कर रहा होता था और अब आप उसके साथ ना होने से परेशान हैं। तो आइए समझते हैं वो कुछ खास कारण जिसकी वजह से आप किसी को इग्नोर कर रहे होते हैं और कब दुखी होते हैं। तो इसका पहला कारण है किसी व्यक्ति का आपसे बहुत ज़्यादा जुड़ना। कुछ लोग ऐसे लोगों के पीछे होते हैं जो बिल्कुल जेन्युइन होते हैं, जो बिना किसी अच्छे बुरे परिणाम के किसी की मदद करने को हमेशा तैयार रहते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि बिना किसी काम के किसी से इतना कोई नहीं जुड़ता। कोई ना कोई रीज़न ज़रूर होता है जिसकी वजह से लोग आपसे जुड़ते हैं।
हर आदमी किसी ना किसी तरह से किसी से भी फ़ायदा लेने की ज़रूर सोचता है और आप उन सभी चीज़ों को इग्नोर कर रहे होते हैं। बाद में जब कुछ ऐसा हो जाता है जिससे आपको बहुत तकलीफ़ होती है, तब आपको वही व्यक्ति याद आते हैं जो बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी लालच के आपके साथ जुड़े होते थे, जो सिर्फ आपका साथ, आपकी सुरक्षा, आपकी खुशियों की ही बात करते थे और कुछ भी नहीं। इसका दूसरा कारण होता है कि जब हम बार-बार किसी से कहते हैं कि हमें उनकी परवाह है, उनकी चिंता है, लेकिन उन्हें उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और वो आपसे भी बेहतर लोगों को ढूंढ रहे होते हैं। लेकिन जब वही बेहतर लोग उन्हें इम्पोर्टेंस नहीं देते, तब वो लोग आपको मिस करते हैं। तब उन्हें एहसास होता है कि उन्होंने अपने जीवन में क्या खो दिया। कई बार लोग आपको सुनकर अप्रिशिएट करते हैं, हर बात सुनते हैं, समझते हैं, लेकिन उस समय आपको उनकी इम्पोर्टेंस समझ में नहीं आती। लेकिन जब आपको सुनने वाला कोई नहीं होता, आपको एडवाइस करने वाला कोई नहीं होता, तब आप उन्हें याद करते हैं। हमारा व्यवहार, हमारी बातें, हमारी सलाह फिर लोगों को हमसे जुड़े समय को याद दिलाती है और आपको उन्हें खोने का एहसास तभी होता है। उनके लिए यही एक एडवाइस होगी कि आप उनके जैसा नहीं बन सकते और ना ही उनके जैसा ढूंढ सकते हैं। इसलिए उन रिश्तों को संभाल कर रखें जो आपकी कद्र करते हैं, आपकी परवाह करते हैं, आपको सुनते हैं और आपको समझते हैं। इसका अगला कारण होता है कि जब आपको जीवन की हर परेशानी में, हर तकलीफ में, जब कोई आपको एक मसीहा की तरह, एक सलाहकार के रूप में आपको हर मुसीबत से बचा कर रखता है, हर परेशानी से बाहर निकालता है और आप उसे छोड़कर आगे निकल जाते हैं। आपको नहीं लगता कि आपके जीवन में उनको सुनना या उनको समझना ज़रूरी है और आपको लगता है कि जीवन में बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे जो आपको उनसे भी अच्छा सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन आगे जाकर आपकी परेशानियाँ जब बढ़ जाती हैं, तब आपको उनकी याद आती है। फिर आप कोशिश करते हैं कि किसी न किसी तरह से उनके साथ संपर्क हो जाए। कुछ लोग हमें लाइफ में ऐसे मिलते हैं जो केवल अपनी ही परेशानियों को सुनाते रहते हैं, अपने ही जीवन से जुड़ी परेशानियों के कारण वो इरिटेट होते रहते हैं, गुस्सा होते रहते हैं। अपनी खुद की गलती पर भी वो ऐसे इंसान की गलती बताते हैं जो हर समय हर परिस्थिति में आपके साथ खड़ा था, उसकी गलती पर उसे समझाता था, लेकिन जब उसे अपनी समस्या का कोई समाधान नहीं मिलता तब वह उसे और उनकी बातों को याद करता है। लोगों को अकेलापन तब महसूस होता है जब उन्हें समझने वाला कोई नहीं होता या समझाने वाला कोई नहीं होता।
तब उन्हें ये एहसास होता है कि उनके लिए आप कितने स्पेशल थे। तो कभी भी किसी के आगे झुकने की ज़रूरत नहीं है। सबको पता होता है कि कौन कैसा है और किस, कौन किससे क्या चाहता है। जब तक ऐसे इंसान आपको इम्पोर्टेंस नहीं दे, तब तक अपना समय खराब नहीं करना चाहिए। और जब तक उसे आपका एहसास या आपकी गैर मौजूदगी खलने लगती है, तब तक उस तरफ आपको ध्यान नहीं देना चाहिए। यही बात, यही एहसास आपकी वैल्यू को बढ़ाता भी है। मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि हम सभी अपने जीवन में किसी न किसी को मिस करते हैं या मिस करवाते हैं अपने व्यवहार के कारण, अपनी बातों के कारण। तो अपनी वैल्यू को कभी भी गिरने ना दें, किसी के लिए अपना समय और अपना मान सम्मान ना खोने दें। अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।